नमस्कार किसान भाइयों this is doctor Charandeep Singh और मैं स्वागत करता हूँ हमारे यूट्यूब चैनल पे। आई होप आप सब ठीक ठाक होंगे। आज का वीडियो एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये आप सभी का रिक्वेस्ट थी क्योंकि हमने ऑलमोस्ट सभी टॉपिक्स कवर कर लिए हैं pig farming को लेके, उनके डाइट से लेके फीड से लेके सभी मेन मेन जो उनकी डिजीज़ है वो सारे डिस्कस कर लिए, लेकिन कोई डेडिकेटेड वीडियो नहीं आया HOUSING पे कि कैसे ढांचा बनाए फार्म का, क्या क्या मेजरमेंट्स होने चाहिए। वैसे तो बहुत कुछ अवेलेबल है ऑनलाइन ऑफलाइन बहुत मटेरियल है। आजकल तो फार्म्स इतने एडवांस हो गए हैं कि सारे मतलब मेजरमेंट्स ही डिफरेंट हो गई हैं अलग अलग मॉडल्स की। लेकिन मैं एक बेसिक जो pig farm, जो एक बेसिक pig farm है, जो एक आम फार्मर है या एक स्टार्ट करने वाला फार्मर है, उस हिसाब से आपको इस वीडियो में बताऊंगा। ये मेजरमेंट सिर्फ उनके लिए है जो एक बिगनर वाले फार्मर्स हैं। एस्टैब्लिश फार्मर्स जो हैं उनके लिए मेजरमेंट्स का फॉर्मूला बिल्कुल डिफरेंट है, क्योंकि वो उनकी लेंथ ब्रेड्थ में फिर भी डिफरेंसेस आ जाते हैं, क्योंकि जगह की अवेलेबिलिटी भी काफ़ी होती है। ये जो HOUSING क्राइटेरिया है ये एक बेसिक pig farm का क्राइटेरिया है जो एक नॉर्मल फार्मर यूज़ कर सकते हैं। और जैसे मैंने पहले वीडियो बनाई थी अपनी कि three plus one, three female और एक मेल, उस हिसाब से मैंने ये फार्म का ढांचा आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो इसको अच्छे से एक्सप्लेन करते हैं with the help of pictures. ये है हमारे फार्म का बाहर का ढांचा, ठीक है। तो इसमें क्या है कि नॉर्मली जो शेड होना चाहिए हमारा स्लांटिंग होना चाहिए ऐसे करके, और ये कुछ मेजरमेंट्स है। ये मतलब बाहर का ढांचा है कि कैसे pig farm बाहर से दिखेगा और क्या-क्या मेजरमेंट्स चाहिए, मतलब बाहर में गेट में एंट्री में कौन सी चाहिए और बीच में जो रनिंग स्पेस है वो कितनी चाहिए, ये बाहर से ओवरव्यू है, राइट। अब हम बात करेंगे नेक्स्ट इंटरनली फार्म का। तो ये आप देख सकते हो सारी मेजरमेंट्स। आप इसमें देखो तो आ, तीन फीमेल का ही हमने बनाया था, थ्री प्लस वन का। जो ये जो आप देख रहे हो एक साइड पे, जो लेफ्ट हैंड साइड पे आप देख रहे हो, तो ये तीन फीमेल के ही पैन है, फीमेल फीमेल फीमेल, ये तीन फीमेल के ही, और बीच में पैसेज एरिया, और दूसरी साइड में क्या है, एक बोअर का जो एक मेल pig है और साथ में ग्रोअर्स के दो मैन है जिसमें हम ग्रोअर को रख सकते हैं, और साथ में ये जगह है पानी रखने वाले ट्रफ की, दूसरी है फीड रखने वाले ट्रफ की। तो इसमें क्या बात आती है कि जो पैसेज एरिया वो अराउंड लगभग फोर फीट का होना चाहिए, जो जिसमें हम चल फिर सकते हैं, राइट। और जो फीमेल वाला जो मतलब कैबिन है, इनकी जो मतलब लेंथ है वो अराउंड एट फीट होनी चाहिए ये सभी की, और दस फीट प्रॉपरली होनी चाहिए ये पूरे जो पीछे वाला ड्रेनेज सिस्टम वाले की, राइट। तो ये हो गया कॉमन सा हमारा। टोटल लेंथ मिला के देखें तो फोर्टी फीट है, ठीक है। मतलब दोनों साइड्स का पैसेज एरिया का और दोनों साइड्स का अगर हम HOUSING करके देखें तो ये 40 फीट होना चाहिए, तभी एक आइडल pig farm है जो स्टार्टिंग वाले फार्मर्स के लिए, राइट। अभी ये स्पेस क्राइटेरिया इसमें है बोअर, फैरोइंग, वीनर और ड्राई सोर गिल्ट का। इसका कवर्ड स्पेस का स्पेसिफिकेशन और ओपन स्पेस का, ये सारा मीटर स्क्वायर में है कि एक बोअर को, एक मेल pig को कितनी स्पेस चाहिए अपने पैन में, एक सो को कितनी चाहिए, एक वीनर या फैटनर pig को कितनी चाहिए और ड्राई सोर गिल्ट को कितने चाहिए, ये आप देख सकते हैं स्पेसिफिकेशंस। और इसी के साथ एक और चीज़ मैंने डिस्कस करनी थी, फार्मर मेरे को पूछ रहे थे कि आप फैरोइंग जब करवाते हो तो फैरोइंग वाला पैन हमें दिखाओ कि फैरोइंग पैन आपने कैसे डिज़ाइन किया है। तो पिक्चर में जैसे देख सकते हैं फैरोइंग वाली क्रेट है, एक ट्रे हमने जैसे बनाई है। इससे क्या होगा कि एनिमल जो सो है बीच में आराम से लेट सकती है और साइड से जो हमारे पिगलेट्स हैं, नवजमे बच्चे हैं, वो आराम से दूध पी सकते हैं।
इसका फ़ायदा ये होगा कि pig के नीचे बच्चे आके मरेंगे नहीं, जब भी नीचे आएंगे तो बाहर निकल सकते हैं और आराम से दूध भी पी सकते हैं इधर से या दूसरी साइड से। इससे सबसे बेहतर फ़ायदा ये होगा कि हमारे बच्चे जो इनकी मोर्टेलिटी कम हो। तो इस वीडियो में मैंने ट्राई किया एक बेसिक से आपको बताऊं। अगर आप, अगर आपकी रिक्वेस्ट हो कि जो एडवांस फार्मर्स हैं, जो अराउंड 500-600 से लेके 1000 फार्मर एनिमल तक जो फार्म्स हैं वो कैसे डिज़ाइन करें, तो वो भी मैं जल्द आपके लिए वीडियो ले आऊँगा। तब तक आप क्या करें कि आपके जो भी टॉपिक्स हैं, क्वेरीज हैं, मेरे को ज़रूर डिस्कस करें, मेरे साथ ज़रूर डिस्कस करें मेरी मेल आईडी या कमेंट सेक्शन में। और मैं मिलूंगा आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में। टिल then नमस्कार।